नमस्कार दोस्तों, आज का जो मेरा टॉपिक है वो आपका है railway bridge construction. मतलब क्या कि रेलवे के लिए जो है, रेल लाइन के लिए जो हम लोग जो ब्रिज बनाते हैं truss bridge, उसका हम लोग कंस्ट्रक्शन कैसे करेंगे। तो आज हम आपको जो है शुरू से लेकर के फाउंडेशन से लेकर के जो है आपको जो है उसका जो है ये जो आपका जो है ट्रस मेंबर को जो है ज्वाइंट तक आपको जो है दिखाएंगे। ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों railway bridge क्या है, एक प्रकार truss bridge है जो आपका जो है स्टील मेंबर से जो है बनाया जाता है। तो आपको हम दिखाएंगे। देखिए पहले हम बताएंगे truss bridge आखिर है क्या। तो a truss bridge is a bridge whose load bearing superstructure is composed of truss. ठीक है दोस्तों, a structure of connected element usually from triangular unit. आपका जो स्ट्रक्चर जो रहेगा आपका जो ट्रायंगल यूनिट में वो जो है कनेक्टेड रहेगा। ठीक है दोस्तों, the connected element may be stretched from tension, compression और something both in response to dynamic load. Load कारण वो जो है स्ट्रेस करेगा आपका फ्रॉम टेंशन और कंप्रेशन दोनों। ठीक है दोस्तों, truss bridge are one of the oldest type of modern bridge. Truss bridge आपका क्या है, one of the oldest type, modern bridge का जो ओल्डेस्ट टाइप है। ठीक है दोस्तों, a truss bridge is economically to construct because it use material efficiently. तो अब हम आपको बताएंगे कि आखिर ये truss bridge जो है इसको जो है इसमें क्या क्या रहेगा। देखिए ये आपका truss bridge हो गया आपका, जो आपको खास करके जब आप ट्रेन से जाते होंगे तो उस समय देखते होंगे कि वो जो स्टील का जो आपका जो एक ब्रिज बना हुआ उसको जब गुजरता है तो आपका कुछ इसी तरीके से आपका जो जो है कंस्ट्रक्शन किया हुआ रहता है। तो इसको कंस्ट्रक्शन कैसे करना आखिर फाउंडेशन से लेकर के हम आपको दिखाएंगे। पहले आपको इस चीज़ को जो है कंसेप्ट क्लियर कर देंगे तो जिससे कि आपका जो उसमें कोई भी तरह का डाउट नहीं रहेगा। और एक और चीज़, truss bridge तो बहुत तरह का होता है, बहुत डिजाइन और बहुत टाइप होता है। तो ये आपका जो है एनल truss bridge है आपका जो है। ठीक है दोस्तों, इसमें देखिए क्या होता है, नीचे में आपका क्या है फ्लोर बीम, ये फ्लोर बीम हो गया और इसके ऊपर जो प्लेट रखा था वो आपका डेक हो गया, और इसी के ऊपर जो आपका जो है रेल का जो है पटरी का जो है आपका जो लोहा का जो होता है उस पर जो है रखा जाता है, बिछाया जाता है। ठीक है दोस्तों, तो इसको हम बोल देते हैं स्ट्रेंजर। ये क्लियर है। अब क्या है, ये जो आपका जो ऊपर में रहेगा है पोर्ट पोर्टल स्ट्रट एंड ब्रेसिंग आपका हो गया। इसको आपको सुबह ब्रेसिंग बोलेंगे, इसको आप स्ट्रट बोलेंगे, इसका लेटरल ब्रेसिंग बोलेंगे, और ये आपका तुम बताए थे डेक है आपका। तो अब जो है रेलवे का जो है ब्रिज का जो है कंस्ट्रक्शन कैसे करना है, ज़रा आप उसको देख लीजिए, तो आपका सारा जो है कंस्ट्रक्शन का प्रोसेस आपका क्लियर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों। दोस्तों जैसा कि आपको पता है, कोई भी काम शुरू करने से पहले जो है सबसे पहले सर्वे होता है कि वो आखिर वो जो ब्रिज जो है अगर आप काम जो करेंगे किस होकर के करना है, किस होकर जाएगा और उसका लेवल क्या होगा और वहाँ पे क्या क्या मतलब उसका सॉइल कैसा है। तो उस चीज़ को सर्वे होने के बाद जो है उसके बाद जो है मार्किंग होता है, डिमार्केशन की, मतलब कि कौन कौन सा लोकेशन में मेरा जो है ब्रिज का जो पायल होगा। ठीक है, तो अब जो है जहाँ पे लोकेशन में आया उस जगह को जो आप जो है बैरिकेटिंग कर दीजिए, जिससे कि अगर आप, क्योंकि वो बेसिक ब्रिज तो आपका नदी से जाएगा और ख़ास करके ब्रिज का कंस्ट्रक्शन जो होता है समर सीजन में होता है, जिससे कि उस समय क्या होता है कि नदी का पानी जो है सूख जाता है। तो अब क्या करना है कि, कि जिस एरिया में मुझे जो है डिमार्केशन मिला है उसको जो है एग्जीबिशन करना है, उसको जो है जे सी बी के मतलब जो होता है मदद से जो है उसको जो एग्जीबिशन करना है। एग्जीबिशन जैसे कि आप देख भी रहे हैं कि एग्जीबिशन कर, कर करना है और उसके बाद उसको जो है फिर एग्जीबिशन करने के बाद जो है ऑब्वियसली एक नदी के पास है, उनमें से हम जैसे एग्जीबिशन करेंगे उसमें पानी भरते जाएगा भरते जाएगा, तो आपको उसको जो है साथ साथ जो है डिवाटरिंग भी करना पड़ेगा। जैसे कि आप देख भी रहे हैं डिवाटरिंग भी हो रहा है। फिर उसके बाद जो है रेनफोर्समेंट की जब काम आता है बार बाइंडिंग की, तो बार बाइंडिंग करके जो उसको जो है आप जो है कास्टिंग करते रहिए और हर एक स्टेप बाय स्टेप जो है two point one point two metre में जो है कास्टिंग करते गए, स्टेजिंग कर करके जो है कास्टिंग कीजिए। तो जब आपका जो है वो जो है पाइल जो है आपका जो का, कास्टिंग हो जाएगा, तो अब उसके बाद अब उसके बाद क्या करना है आपका जो है उस पर जो है ये सारा कास्टिंग हो जाने के बाद उस पर जो है आपको जो है एक एक करके जो है आपको जो है ये जो स्टील मेंबर जो है ट्रस मेंबर जो है उसको जो है रखना है। और सबसे जो आपका जो दोनों साइड होगा, दोनों साइड ज़रूरी है कि आपका जो अबेटमेंट बना दीजिए। तो आप जो दो ब्रिज के दोनों साइड में वो क्या उसको बोलते हैं अबेटमेंट, तो उसको जो है कास्टिंग कर वो भी जो है आपका जो है आर सी सी वाल रहेगा। ठीक है दोस्तों, क्योंकि वो जो जब पानी जब जब नदी में भर जाएगा फ्लो से वो जो है ढहे नहीं, मतलब गिरे नहीं, इसलिए उसको जो आर सी सी वाल किया जाता है। तो आप जैसे देख भी रहे हैं कि उसको आर सी सी वाल के अनुसार जो कास्टिंग किया गया हुआ है। ठीक है दोस्तों, तो आपका जो अबेटमेंट जो रहेगा वो आर सी सी का रहेगा, तो उसके ऊपर जो है बस वहीं से मेरा शुरू होगा अब ट्रस मेंबर का जो है एग्जीक्यूशन का काम। तो उसको जो है लेइंग मतलब बिछाने से पहले आपको जो है उसको जो कुछ एज पर ड्राइंग के हिसाब से जो उसको जो है मतलब फिक्स कर देना है, नट बोल्ट से जो है फिक्स करते जाइए। तो सबसे पहले जो फ्लोर बीम जो है, फ्लोर बीम को जो है बिछाया जाता है, लेइंग किया जाता है, एक जो है आपका जो है पिलर से पिलर तक में जो है। तो अब क्या करना उसके बाद जो है, जैसे कि आप जो है इसको उसके बाद जो है क्रेन, क्रेन इसमें आप ऑब्वियस ही है कि इतना हैवी चीज़ आप जो है इसे तो उठा सकते नहीं मैन पावर से, तो क्रेन से जो है, क्रेन की मदद से जो है, आप क्रेन देख भी रहे हैं, क्रेन की मदद से जो उसको जो है उस जो है एग्जीक्यूशन का काम जो है ट्रस truss bridge का जो है ट्रस मेंबर जो है स्टील का जो मेंबर है उसको जो है एग्जीक्यूशन किया जाता है। तो इसको जो है एक इस तरह से जो है धीरे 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 जो है वन एक पायर से दूसरे पायर, दूसरे से तीसरे, इस तरह इस तरह जो आप जो है करते जाइए। और ये हमेशा जो है याद रखें कि जब ये होने के बाद जो उसमें जो है ब्रेसिंग भी जो है टाइट करते जाइए, इसमें कोई भी तरह का भूल चूक ना हो, क्योंकि इतना हैवी ऊंचा जगह में रहने से जो है अगर कुछ भूल हो गया, कुछ गड़बड़ हो गया तो आपको जो है मतलब ए, कुछ भी मतलब सेफ्टी का भी इसमें ध्यान रखना है, इस चीज़ को ज़रा ध्यान रखिएगा आप, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों कैसा लगा मेरा वीडियो, अगर पसंद आए ज़रूर उसको लाइक कीजिए और ये जानकारी अपने दोस्तों के साथ भी Share कर दीजिए, और ख़ास करके हमारे चैनल को Subscribe करना मत भूलिएगा। और जैसे ही हमारे चैनल को Subscribe करेंगे उसके बगल में भी एक बेल आइकन बन जाएगा, उसको भी क्लिक कर दीजिएगा, जिससे क्या है कि जब जब हम कोई नया वीडियो अपलोड करेंगे सबसे पहले आपके नोटिफिकेशन में शो करेगा। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद दोस्तों।